Hello everyone, good morning. कैसे हो आप सब? तो ये आज हम कहां जा रहे हैं? जा नी रहे हैं, वैसे तो हम वहापिस आपिस आप एहार का ये ये मैंने व्यू ले रखा हैं. तो कहां गए थे हम लोग और क्यों गए थे वो सारा आपको आगे देखने को मिल जाएगा. हस इसलिए रही हुँ ना क्योंकि हम जिस काम से गए थे वो कंप्लीट नहीं हो पाया है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आफ का यह वीडियो तो हम लोग आगे हैं आज आम लेने बच्चों के लिए खटे मिठे में अपने देशी आमों को खाने काना मज़ा ही कुछ और होता है तो हम कहां आए हैं इनके पैत्रिक गाओ इनके इसलिए बोलते हुँ ना क्यूंकि देखे अब मेरा माई का वहा है तो मैं वहां पैदा हु इसलिए पूरा का पूरा व्लॉग आपको प्रतीदेव के चैनल पर ही मिलेगा देखने हुग तो मैं थोड़ा सास देख लेती हुँ और चलते-चलते देखे ये ना मुझे काफी अकेला छोड़के भाग जाते हैं आगे-आगे और मेरे सास फूलती है इस वजह से मैं जल जिलती दौड़ नहीं पाती तो फिर अगर थोड़ा बहुत डर लगता है मुझे तो मैं भी फट सेगी कैमरा ओन कर लेती हुँ कि बात में पता तो चल जाए कि exactly हुआ क्या था अगर इनकेस कुछ हो जाए मुझे तो सबूत के तौर पे तो चलिए मनलब आपके सास गप श कि रात को भी मुझे याद आ जाए तो फिर मेरी मुझे नीद नहीं आती उसके बाद तो नहीं अभी आपको नीट रा रही हूं ऐसा मत सोचना तो बस अभी चलते हैं हूं काफी उपर पहुँच गे तो जी आन की तलाश में घूम फिर के हम आगे लेकिन हमें कहीं भी आप कि अभी आपको पसीरों से पूरे हाल हो रखे हैं तो अचली आप कहीं और जुबार दिग्रम लगाते हैं एचली रिस्टा वैली में बहुत जादा है आम तो देखते हैं हैं वहीं बित्तर सबुचते हैं लड़ी आप दो खिला दे कहीं और वो लेके आई थी ना घर पे इ खार के खाली हाथ ही हम लोट आए हैं और यह देखिए अगर आपको व्यू दिखाया जाए ना तो बहुत ही खुबसूरत सब व्यू है इसलिए मैंने सुच आपके साथ तो जरूर शेयर करना चाहिए मलब यह देखिए पीछे बादल थोड़े-थोड़े से नजर आ रहे ह अर्वी का पलधा तो तड़का मैंने तयार कर रखा था और यह अर्वी बॉइल करके डाल रहे हूं क्योंकि यह जो डिश है यह इसी तरह से खाने में भी टेस्टी लगती है और बनाने में भी बहुत ही मसेदार लगती है जल्दी बन जाती है क्विकली जब आपका मन नही पता जीरा यह सब चुझें अच्छी तरह से कर डाल देते हो तो बस बहुत कुछ ज्यादा मसाले डालने की जरूरत नहीं होती क्योंकि इसका में मसाला बस यह दहीं ही रहता है जो कि हम एंड में डालते है और दहीं की वज़े से यह बहुत तेस्टी भी बन जाती है और ज जाता है तो यह तो हो गई जी खाने की बात और इसके बाद चल पड़ी है जी हमारी फिर यह क्लीनिंग की रूटीन सबसे पहले मैं क्या करती हूं कि कपड़े डाल देती हूं जितने भी होते है मशीन में वह भी दूलती रहती है और हम अपना साफसफाई का काम भी करते र तो उसी का मलब यह ट्राइल चला हुआ था और उसने बहुत अच्छी तरह से कपड़े नहीं दूले हैं तो पती देव यही देख रहे थे वहला कि यह कैसे कपड़े दूले हैं तो अभी ट्राइल ही था मुझे भी पता नहीं था इसके बारे में कि हां कैसा यह होगा कैसा नहीं तो मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया और इनको तो बिल्कुल ही पसंद नहीं आया पर चली अब लेके आ गए हैं तो यूस तो करना ही पड़ेगा तो जो एक शिफ्ट के कपड़े मैंने डाले थे वो तो आ गए दूल के मलब सूक के भी आ गए धूप काफी तेज लगी थी मॉर्निंग से पहुत तेज वाली दूप लगी थी और इतनी ज्यादा तेज गर्मी भी हो रखी है ना कि क्या ही बिताओं तो बस अभी ये कपड़े रख दिये मैंने और साथी साथ अभी मलब साफ सफाई का काम कोई भी नहीं हुआ था कंप्लीट तो बस वही हम लोग कर रहे थे किया कर रहे होई ए एस लिखते हैं ऑबी सिडी क्या लिखाई ए साफ सुत्री नहीं आती लिखने ये के लिखका मरी दूलने अच्छी सरीकों आच्छी से नहीं आती है दुसी को नहींने जिखो दोनों को करो तो बस साफसफाई का काम अभी चला ही है और बच्चों का भी अपना काम स्टार्ट हो चुका है जब से अब इनके स्कूल तो खुलने से रहे तो बस इसी तरह से टाइम पास के लिए इनको बड़ी मुश्किल से लगाना पड़ता है इदर उदर और नहीं तो फिर ये छूटते हैं यहां से तो बोलते हैं कि टीवी दे दो या तो मोबाइल दे दो तो यही जो है सारे ही दुनिया के बच्चों का धंदा चला हुआ है इसके बाद एक इंट्रस्टिंग बात आपको बताऊं तो परपल पे चली हुई है सेल फोर्थ टू एट्थ अगस्त तक अप टू 50% आफ प्लस 10% कूपन कोड अगर आप यूज़ करते हो तो उसके साथ और मिलने वाला है तो आप खूप सारी शॉपिंग जरूर किजेगा और मैं आपको यहां पे कुछ प्रोडक्स भी दिखा रही हूँ तो यह देखिए सबसे पहला फेस वाश जैसा कि आपने देखी लिया कि आरगन फेस वाश है यह और आरगन हमारी स्किन को अंदर से हाइडरेट करता है, सॉफ्ट बनाता है इवन टोन रखता है इसके अलावा जो आपके पोर्स के अंदर गंदगी पॉलिशन गुष जाता है उसको बहुत ही डीपली यह बाहर निकालता है तो यह एक फोर्मिंग फेस वाश है जैसा कि आपने देखा कि इस तरीके से आप चाहे से अपने हाथ पे लेगके अगर आप कमफरटेबल नहीं हो अदरवाइस आप डारेक्ट भी पोर्ड कर सकते हो इसके साथ ही यह मिनी लिप्स्टिक्स है मतलब यह पूरी 12F का सेट आपको मिल जाता है बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में और आजकल सेल चली हुए तो आपको और भी सस्ता मिल जाएगा देखिए इसमें हर तरह के कलर आपको मिल जाएगे वन वाई वन में आपको यह कलर भी दिखाती हूँ जो मेरे पास है तो यह देखिए पिंक कलर और इतनी अच्छी पिग्मेंटिड है यह अगर आप एक बार लगा लोगे पूरा दिन भर आपके लिपस से हटेगी नहीं और दूसरा आपके लिपस को ड्राइ भी नहीं करती है तो यह देखिए दूसरा इसी तरह से जो भी कलर है इसमें एक के साथ दूसरा बिल्कुल भी मैच नहीं खा रहा है सारे कलर बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट कलर हैं और बहुत ऑफी कुबसूरत जैसे कलर हैं अगर आप के पास कोई भी सूट साडी जिस भी सूट के साथ या फिर साडी के साथ आप यूज करना चाहरे होना आप इसली यूज कर सकते हो आपको यहां वहां डूणने की जरूरत नहीं पड़ेगी तो जैसे कि आप देखी रहे हो तो सारे के सारे कलर ना एक दूसरे के साथ बिल्कुल भी मैच नहीं कर रहे है और यह डिखिए एक ही स्ट्रोक आप अपलाई कर रहे हो और देख रहे हो ना कि कितने अच्छी तरह से यह आपका कलर जो है खिल के आ रहा है और इसी तरह से फिर आपके लिप्स के उपर भी आपको एक्स्टा में कोई मेहनत नहीं करनी पड़ेगी सीधे लीजी है जो भी आपके सूट के साथ मैच कर रहा है साड़ी के साथ मैच कर रहा है और यह रखिए एक से बढ़कर एक कल लिंक इनके डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे जो भी चीजे में दिखा रही हूं इसके अलावा देखिए अगर आप कोई फेस्पेक बनाते हो तो नीम पाउडर आपके पास होना ही चाहिए मुल्तानी मिटी आपके पास होना ही चाहिए तो यह रखे अल्फ गुड गुल्ड व्राइटनिंग जेल मास्क है अगर आप कहीं कोई तीज तो हार है या फिर आपको किसी फंक्शन पार्टी फंक्शन शादी में जा रहे हो आपको स्पैशल दिखना है तो यह इस तरह की चीज़े आपके पास होनी चाहिए यह आपकी स्किन को इंस्टेंटली ब् जरूर किजिए फिर देखिए कैसी चमक आपके चहरे पर देखने को मिलेगी जैसा यह गोल्ड का दिख रहा है वैसे आप भी चमकते हो तो बस जितना कर मेटीरियल आपको जरूरत है उतनी से आप लीजी अच्छी तरह से मसाज किजिए और 15-20 मिनिट तक आप इसे इसी त जो लीजे फिर देखिए आप कमाल तो यह देखिए इस तरह का आपका गोल्ड निखार आपके चहरे पर भी आपको देखने को मिलेगा तो सारी चीजों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा वहां से आप इसकी कॉस्ट भी चकाउट जरूर किसेगा और बा कर दो कर दो मिलेगा ह।